यवतमाल जिला कपास उत्पादन में सबसे आगे है। पिछले वर्षों में किसानों को अधिक सुविधाएं प्राप्त करने के लिए राज्य सरकार ने तथा यवतमाल के विधायक मदन येरावार ने अथक प्रयास किए। जिले में सोयाबीन, कपास और तूर की फसलें उगाने के बाद किसान कृषि अपशिष्ट को ऐसे ही फेंक देते हैं, लेकिन कचरे से भी किसानों को पैसे कमाने के लिए यवतमाल के भाजपा विधायक मदन येरावार ने कृषि अपशिष्ट से सफेद कोयला तैयार करके किसानों और बचत समूह की महिलाओं को अतिरिक्त आर्थिक आय प्राप्त करने के लिए देश के अग्रणी उद्यमियों को यवतमाल बुलाया था। साथ ही इस क्षेत्र में बड़े पैमाने पर कृषि अपशिष्ट उपलब्ध होने की जानकारी देते हुए उद्यमियों ने आने वाले कुछ महीनों में व्हाइट कोल प्रोजेक्ट यवतमाल में शुरू करने की योजना बनाई है और काम शुरू करने का आश्वासन दिया। इस प्रोजेक्ट के माध्यम से आसपास के तूरों और बचत समूह की महिलाओं को रोजगार मिलेगा और प्रदूषण मुक्त जिला बनाने में सफलता मिलेगी। ये विदर्भ का पहला ऐसा प्रोजेक्ट होगा।